कैंसर के शुरुआती लक्षणों को अगर पहचान लिया जाए तो इसे खतरनाक स्टेज तक जाने से रोका जा सकता है। शुरुआती अवस्था में पहचान होने के बाद इसके उपचार में आसानी भी होती है और इसके कारण होने वाली मौत को भी रोका जा सकता है। कैंसर की बीमारी का इलाज कर रहे कैंसर फिजिशियन डॉक्टर अजय गुप्ता ने बताया कि वह 22 साल से कैंसर के मरीजों का इलाज कर रहे हैं, पर अब चिकित्सकीय क्षेत्र में नए एडवांसमेंट आ गए हैं और कैंसर के इलाज की विधि कीमोथैरेपी में बहुत चेंजेस आए हैं और अब कैंसर कीमोथैरेपी मरीजों के लिए चमत्कार के रूप में सामने आ रही है।
कैंसर का कीमोथेरेपी का मतलब होता है कि कैंसर का इलाज दवाई द्वारा। कोई विशेष ऐसा नहीं है कि हम कोई रेज वगैरह डालते हों या कोई विशेष तरह की कोई मशीन से इसको करते हो। सिंपल कैंसर की दवाई ही कैंसर कीमोथेरेपी कहलाती है। ये कैंसर कीमोथेरेपी टैबलेट के फॉर्म में भी हो सकती है, इंजेक्शन की फॉर्म में भी हो सकती है। पिछले दस साल में कैंसर कीमोथेरेपी के इलाज में बहुत चेंजेस आए हैं और ड्रामेटिकली और एक तरह से हमने देखा कि मिरेकल हो रहे हैं कीमोथेरेपी के द्वारा। तो कैंसर की कीमोथेरेपी से पहले हम ये मानते थे कि ये लास्ट स्टेज में कैंसर कीमोथेरेपी की जाती है कैंसर के मरीज़ के लिए, जिससे कि हम उसकी लाइफ को बढ़ा सकें। लेकिन अब जो कीमोथेरेपी हम कर रहे हैं, कैंसर की जो नई दवाइयाँ आई हैं, वो एक मिरेकल भी कर रही हैं और कुछ कैंसर जो हम समझते हैं कभी ठीक नहीं हो सकते कैंसर की दवाई से, वो भी ठीक हो रहे हैं।
कीमोथैरेपी का मतलब है दवाइयों द्वारा कैंसर का इलाज, पर ये दवाइयां इंजेक्शन की फॉर्म में या दवाइयों की फॉर्म में इस्तेमाल की जाती हैं। कैंसर फिजिशियन ने बताया कि कीमोथैरेपी से उन्होंने ऐसे मरीजों को सही किया है जिनमें कैंसर इतनी आसानी से ठीक होने की संभावना नहीं थी और वो पेशेंट अब स्वस्थ हैं। Bureau report, C news, Agra.